अस्सलाम वालेकुम, मैं Mahpara Tabassum. आज मैं बात करूंगी nucleus के बारे में। Nucleus सेल का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है जो कि सेल के साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। सेल की बहुत सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो सेल के nucleus द्वारा कंट्रोल की जाती हैं। Nucleus में बहुत सारे जेनेटिक मटेरियल जैसे कि डीएनए वगैरह पाए जाते हैं। तो डीएनए में चूँकि जीन्स पाए जाते हैं तो ये जेनेटिक कैरेक्टर को generation to generation pass out करने का काम करते हैं। जितने भी एनिमल्स हैं और प्लांट्स के eukaryotic cells हैं सब में nucleus पाए जाते हैं। और अगर सेल में इनके लोकेशन की बात की जाए तो इनका लोकेशन अलग-अलग सेल में अलग-अलग हो सकता है, लेकिन जनरली ये देखा गया है कि ये सेल के सेंटर में पाए जाते हैं। और अगर इनके नंबर्स की बात की जाए तो या ये या तो एक nucleus किसी सेल में होता है या फिर बहुत सारे nucleus सेल्स में पाए जाते हैं। और अगर शेप की बात की करें तो शेप भी सेल पे ही डिपेंड करता है। साइज़ जो होते हैं वो अलग-अलग सेल्स में अलग-अलग साइज़ के nucleus होते हैं। कहने का मतलब कि nucleus की शेप, साइज़, नंबर और लोकेशन ये सब कुछ सेल के अकॉर्डिंग होती है। और अगर इनको देखा गया है, nucleus की स्टडी की गई तो देखा गया कि nucleus तीन चीज़ों से मिलकर बने होते हैं। पहला न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, जिसको न्यूक्लियर इन्वेलोप के नाम से भी जानते हैं। दूसरा है न्यूक्लियोप्लाज्म और chromatin fibres, और तीसरा है NucleoLus। अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करें तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को हम कैरियोथिका या फिर उनको न्यूक्लियर इन्वेलोप भी कह सकते हैं। ये न्यूक्लियर इन्वेलोप जो होते हैं वो सेल के साइटोप्लाज्म से nucleus के न्यूक्लियोप्लाज्म को अलग करने का काम करते हैं। और अगर न्यूक्लियर इन्वेलोप को देखा गया, उसकी स्टडी की गई तो उसमें देखा गया कि बहुत सारे पोर लाइक स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जिनको न्यूक्लियर पोर भी कहा जाता है। और ये न्यूक्लियर पोर जो होते हैं वो ऐसे छिद्र होते हैं, ऐसे ऐसे पोर होते हैं जिनमें जितने भी केमिकल सब्सटेंस होते हैं उनका एक्सचेंज होता रहता है। इसके अलावा मेम्ब्रेन पर ये देखा गया कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के मेम्ब्रेन भी पाए जाते हैं, गोल्जी एपरेटस के भी मेम्ब्रेन पाए जाते हैं। जब इनकी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप स्टडी की गई तो देखा गया कि इसमें दो यूनिट मेम्ब्रेन होते हैं, पहला आउटर मेम्ब्रेन, दूसरा इनर मेम्ब्रेन होता है। और हर मेम्ब्रेन की अगर थिकनेस देखी गई तो 90 एंगस्ट्रॉन थी। नेचर देखा गया तो लाइपोप्रोटीनस नेचर के थे। और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच में एक स्पेस देखा गया, ये स्पेस 100 से 150 एंगस्ट्रॉन का था।
इसके बाद न्यूक्लियोप्लाज्म और क्रोमेटिन फाइबर्स को देखते हैं। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस एक अलग स्ट्रक्चर है जो कि nucleus के अंदर पाया जाता है। तो अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस के बीच का स्पेस देखें तो वो स्पेस एक ट्रांसपेरेंट, सेमी सॉलिड, ग्रैनुलर और एसिडोफिलिक ग्राउंड सब्सटेंस से भरे होते हैं, जिनको न्यूक्लियोप्लास्ट या फिर कैरियोलिम्फ के नाम से जाना जाता है। अगर न्यूक्लियोप्लाज्म की स्टडी की की जाती है तो देखा गया कि उसमें बहुत सारे dissolve phosphorus, ribose sugar, proteins, nucleotides और न्यूक्लिक एसिड्स वगैरह पाए जाते हैं। न्यूक्लियोप्लाज्म में बहुत सारे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो कि कॉइल्ड होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं, वो भी प्रेजेंट होते हैं, जिनको क्रोमेटिन फाइबर्स कहा जाता है। ये क्रोमेटिन फाइबर्स हमेशा nucleus के इंटरफेस में ही क्लियर दिखाई देते हैं। जैसे सेल डिवीज़न के दौरान जैसे माइटोसिस होगा, मियोसिस होगा, इसमें chromatin fibres thick ribbon like structure बनाते हैं जिनको क्रोमोसोम्स कहा जाता है। और ये क्रोमोसोम्स ही एक फंडामेंटल यूनिट है जो कि किसी भी जेनेटिक कैरेक्टर को generation to generation pass out करने का काम करती हैं। अब हम बात करते हैं न्यूक्लियोलस की। तो न्यूक्लियोप्लाज्म में एक बहुत ही conspicuous dark stand spherical body पाई जाती है जिसको न्यूक्लियोलस कहा जाता है। अगर न्यूक्लियोलस की पोजीशन की बात की जाए तो एसेंट्रिक पोजीशन में होते हैं और केमिकली न्यूक्लियोलस में बहुत ज़्यादा राइबोसोमल प्रोटीन्स और राइबोसोमल आरएनए देखा गया है। इनका सबसे इम्पोर्टेंट रोल जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस और सेल डिवीज़न में है। इसके अलावा न्यूक्लियोलस की जो का जो मेन फंक्शन बताया जाता है वो ये है कि वो राइबोसोम्स की बायोजेनेसिस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा ये बहुत सारे प्रोटीन्स जो कि राइबो राइबोसोम्स के प्रोटीन्स होते हैं, इनको स्टोर करने का काम करते हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा।